जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी को kp study point YouTube channel पर। तो आप सभी को बता दें, इंडियन ARMY Cantonment Board यानी कि छावनी परिषद के तरफ से आप सभी के लिए नई भर्ती जारी कर दिया गया है। तो अगर आप सभी टेंथ पास है, ट्वेल्थ पास है तो इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि अलग-अलग पोस्ट के लिए अलग-अलग क्वालिफिकेशन रखा गया है। तथा इसका फॉर्म अप्लाई भी शुरू हो चुका है। यहाँ पे आप सभी देखेंगे, यहाँ से जो है आप सभी इसका फॉर्म भी अप्लाई कर सकते हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको कंप्लीट जानकारी मिलने वाला है, इसकी एज लिमिट, सिलेक्शन प्रोसेस। तो वीडियो में बने रहिए। चलिए आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं, ये रहा इसका ऑफिशियली नोटिफिकेशन जो कि Secunderabad Cantonment Board के तरफ से ये भर्ती जारी किया गया है, यानी कि सिकंदराबाद छावनी परिषद के तरफ से ये भर्ती जारी किया गया है, जो कि ऑल इंडिया के लिए है, यानी कि भारत के आप किसी भी स्टेट से हैं तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे बात करें भर्ती के बारे में तो जो ये आपका वैकेंसी है इसका ऑनलाइन फॉर्म जो है आपका अप्लाई होने वाला है और 1 अगस्त 2021 यानी कि आज से इसका फॉर्म अप्लाई शुरू हो चुका है और 21 अगस्त 2021 तक आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं कैंटोनमेंट बोर्ड के ऑफिशियली वेबसाइट पर जाकर। यहाँ पे बात करें इस भर्ती की डिटेल्स ऑफ पोस्ट के बारे में तो जो आपका फर्स्ट पोस्ट है असिस्टेंट कैंटोनमेंट प्लानर के लिए है, जिसमें आपका पे स्केल 31,460 से शुरू होगा और इसमें 18 से 25 जनरल के लिए एज रहेगा और 18 से 28 ओबीसी के लिए, और इसके अलावा एससी एसटी के लिए जो है आपका 18 से 30 रहने वाला है। यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में बात करें तो आपका पास्ट डिग्री इन बी या बीटेक, यानी कि अगर आप सभी बीटेक किए हैं किसी भी कॉलेज से तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे जो नेक्स्ट वैकेंसी है असिस्टेंट इंजीनियर के लिए वैकेंसी है, जिसमें भी सेम आपका क्वालिफिकेशन रखा गया है और इसमें भी आप सभी एज लिमिट यहाँ पे देख सकते हैं 18 से 25 जनरल के लिए और 18 से 30 एस सी एस टी के लिए। इसके बाद यहाँ पे बात करें इंस्पेक्टर पोस्ट की जो आपका भर्ती है तो इसमें जो आपका क्वालिफिकेशन मांगा गया है bachelor degree in biological science, यानी कि बायोलॉजिकल साइंस से आप सभी बैचलर डिग्री किए हैं तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पे असिस्टेंट मेडिकल ऑफिसर पोस्ट की भर्ती है, जिसमें एमबीबीएस डिग्री आपसे मांगा गया है। किसी भी कॉलेज से अगर आप सभी एमबीबीएस किए हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि इसकी जो है 18 से 32 बरस जो है जनरल के लिए, ओबीसी के लिए 18 से 35 और एससी एसटी के लिए 18 से 37 एज आपका रखा गया है। इसके बाद फार्मासिस्ट की वैकेंसी है जो कि आप देख सकते हैं दो पोस्ट है और इसमें 21,230 से आपका सैलरी शुरू होगा। डी फार्मा अगर आप सभी किए हैं किसी भी बोर्ड से तो आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद जो आपका नेक्स्ट वैकेंसी है नर्स पोस्ट के लिए वैकेंसी है, जिसमें बीएससी जो है नर्सिंग अगर आप किए हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं।
इसमें भी आप सभी देखेंगे एज लिमिट 18 से 28 ओबीसी के लिए और एससी के लिए 18 से 30 रखा गया है। यानी कि सिंपल आपको बता दें कि इसमें सभी पोस्ट पर जो है लगभग 18 से 25 जो है जनरल के लिए है, 18 से 28 यानी कि तीन वर्ष ओबीसी और पाँच वर्ष का जो है छूट एससी एसटी को इसमें दिया गया है एज रिलैक्सेशन के अंतर्गत। इसके बाद यहाँ पे आप सभी देखेंगे कि नेक्स्ट जो वैकेंसी है वह है लैब असिस्टेंट के लिए, जिसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए बायो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री से अगर आप सभी ट्वेल्थ किए हैं तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। ड्रेसर पोस्ट की जो भर्ती है जिसमें ट्वेल्थ पास होना चाहिए, इसमें भी आपका सेम है, फिजिक्स केमिस्ट्री एंड बायो से है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद वार्ड सर्वेंट की भर्ती है जिसमें टेंथ पास है किसी भी बोर्ड से, सिंपल सा टेंथ पास है तो आप इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। इसमें भी आपका एज लिमिट काफ़ी ज़्यादा हाई रखा गया है। इसके बाद सैलरी भी आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं, इसमें दो आपका पोस्ट है। इसके बाद यहाँ पे बात करें जो ये भर्ती है, इस भर्ती के सिलेक्शन के बारे में दिया गया है, इसकी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में दिया गया है। तो इसका नोटिफिकेशन हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो पाँच सौ रुपया जनरल के लिए और ओबीसी के लिए है और S C S T P W D ex serviceman के लिए जो है दो सौ रुपया यहाँ पे रखा गया है। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे इसकी ऑनलाइन अप्लाई डेट एक अगस्त 2021 से शुरू हो चुका है और लास्ट डेट आपका 21 अगस्त 2021 तक रहने वाला है। तो यहाँ पे इस भर्ती के बारे में कंप्लीट जानकारी दिया गया है। तो अगर आप सभी इस फॉर्म को अप्लाई करना चाहते हैं तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप सभी डिस्क्रिप्शन में जाइएगा, जो लिंक दिए हैं वहाँ पे क्लिक करके आप इसके बारे में कंप्लीट डिटेल पढ़ भी सकते हैं और इस ऑफिशियली नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर भी सकते हैं। तो इसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इससे संबंधित कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।